सूरिया के वो कैज के बारे में मैं शुरुवात करूंगा सर आप उनके कोच रहे चुके हैं क्या कहेंगे उस वक्त हम ज़स्ट बहार से घर की तरफ पहुच रहे थे और गाड़ी से उतरने का था तो मेरा लड़का मुझे बुला था कि माबा बोलता है कि मिलर ने six मारा एक second में बोलता है कि सूरिया ने क्याज बना लिया और हम मोबाल पर देख भी रहे थे तो वो मोमेंट जब हमने देखा कि कैज बन गया है सुरिया महार जाके अंदर आके वापस कैज पकड़ लिया और उंगली बता कि चल रहा कि आउट हो गया और मैच ऐसा चल रहा था कि 6 बॉल में 16 रंच चाहिए ये सामने मिलर है और वो जब सुरिया ने कैज बना लिया तो हमको उदर लगा कि हमने मैच बना लिया क्योंकि वो कैज यह इसा था कि वर्ल कप हमारे हाथ से रहेगा नहीं रहेगा और सुरिया ने कैज बना के वर्ल कप अपने हाथ में ले लिया पूरे टुनामेन में सूरिया अच्छा खेला है ऐसा नहीं है कल जो है उसने एक शॉट मारा और वहाँ पर कैच आउट हो गया कल सूरिया की सबसे ज़्यादा ज़ुरत थी भारतिये टीम को ऐसे नहीं तो वैसे सूरिया ने अपना काम तो करी लिया बड़ क्या सूरिया को और इंप्रू करने के ज़़ुरत है क्योंकि फ्यूचर है वह भारतिये टीम के से नहीं नहीं इंप्रू तो करते रहेंगे कि उनका उनका जितना प्रैक्टिक चलता है उनके साथ में जो सब बड़े-बड़े कोचस रहते हो सब करके लेते खुदका भ के भी आता है तो उसको मालम है मुझे क्या चाहिए उसको क्या चाहिए मुझे कैसा जाना है उसको कैसा जाना है क्योंकि अभी बड़ा क्रिकेट में जाना है तो मुझे क्लियर मेरा क्लियरिटी बहुत जरूरी है कि मुझे कैसा जाना है और क्लियरिटी उसके पास है और जो मैं उसका मेसेज छोड़ता हूँ उसको क्रिकेट के बारे में और बहुत जल्दी एडप्ट कर लेता है